प्रभाद बच्चों, आज हम लोग सिर्शे छितिस भाग दो पढ़ने जा रहे हैं अध्याय दूसरा जिसमें तुलसी दास द्वारा रचित राम लक्षमन परशुरान समवाद है इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि कुछ सिर्शक हमने पढ़ा था कि इसमें राम लक्षमन से परशुराम का किस प्रकार समवाद होता है और किस प्रकार दोनों में एक दूसरे से समवाद करते हैं और एक दूसरे से बहस हुई है इसमें इसमें राम ने जब धनुत तोड़ा है तो परशुराम वहां क्रोधित होकर आए और उन्होंने कहा है कि इस धनुस को किसने तोड़ा और किसकी हिम्मत हुई है कि इस धनुस को तोड़े जो सीव जी द्वारा दी गई थी हम लोगोंने अभी तब जो पढ़ाई की तो उसके बात से हम लोग अब यह पढ़ने वाले हैं जो दूसरा पद है तुम्तो कालू हाक जनुलावा बार बार मोहिलाग बुलावा सुनत लखन के वचन कटोर परसु सुधारी धरोकर भोरा तुम तो कालू हाक जन लावा इसका मतलब ये हुआ लक्ष्मन कहते हैं कि आप तो बार-बार मुझे काल को हाक लगा कर उकारकर मुझे बार-बार मुझे बुला रहे हैं सुनत लखन के वचन कठोरा परसु सुधारी धरोकर गोरा लक्षमन के कठोर वचन को सुनते ही परसुराम ने अपने भ्यानक फर्षे को सुधार कर हाथ में लिया अब जनी देईस दोसी मोही लोकू कटू आदी बालोकू बधु जोगू उन्होंने ये का कि अब लोग अब बोले अब लोग मुझे दोस न दे या कड़वा बोलने वाला बालक मारे जाने के ही योग्य है बालक भी लोकी बहुत मैं बाचा अब यही मरनिहार भा साचा कौसिप कहा च्छमूओ अपरादी बाल दोस गन ही नसादू उन्हों ने का कि वो बोले कि अब लोग मुझे दोस न दे या कड़वा बोलने वाला बालक मारे जानी के ही योग ये इसे इसे बालक देखकर मैंने बहुत बचाया पर अब यह सचमुच मरने को ही आगया है खर-कुथार में अकरण कोही आगी अपराधी गुरुद्रोई बिश्वामित्र ने कहाँ अपराध आप चमा कीजिए साधू लोग बालकों के दोश और गुन को नहीं गिनते हैं परशुराम जो थे उन्होंने जो बिश्वामित्र थे उन्होंने परशुराम से कहा कि आप इस बालों को छमा कर दे क्योंकि यह बालक अपने गुन और दोसों को नहीं समझ रहा है ये बचपना ये जो बचपना है उसी में ये सब कुछ आपके बारे में क्रोध में आकर कह रहा है परशुराम बोले उदत दे छोड़े बिन मारे केवल कौसिक सील तुहारे ना तो ये काटी कुथार कथोरे गुरही उरिन होतेव छम्थोरे उन्होंने कहा कि परशुराम बोले तीखी धार का कुथार लिए मैं दयारही तुवक क्रोधी और मेरे सामने ये गुरु द्रोधी और अपरादी उत्तर दे रहा है गधासू ना नू का हिर्दयम हसी मुनि ही हरी अरे सूज अयमय खाड न उखमय अजहू न बूज अबूज अबूज विश्वामित्र ने हिर्दयमे मनी मन में हसकर कहा मुनी को हरा ही हरा सूज रहा किन्तु ये फौलादी खाड है गन्ने की खाड नहीं मुनी अब भी बेसमज बने हुए इनके भाव को नहीं, इनके प्रभाव को नहीं समझ रहे हैं भाव यह है कि मुनी परशूराम, स्रीराम, लक्ष्मार का साधारान छत्रिये बालक की ही समझ रहे हैं वे उनकी असिम सक्तिव विर्टा से अपरी चित हैं इसी कारण उन्हें तुच्छ समझने की भूल कर रहे हैं परसुराम परसुराम ने कहा बिश्वामीत्र मन ही मन सोच रहे है यह इस बालक को नहीं समझ रहे हैं कि यह कोई शाधारन बालक नहीं यह एक छत्रीय बालक है जिसके पास असीन सक्थी और पीटता है पितत संसारा माता पित ही उरने नईनी के गुर रिनु रहा सोच बढ़ जी के लक्षमा ने कहा हे मुनी आपके सील को कौन नहीं जानता वह संसार भर में प्रशित है आप माता पिता से तो अच्छी तरह औरिण हो ही गये हैं अब गुरु का रिन रहा जिसका जी मैं बड़ा स सोच लगा है सोजन हमरे हूं माते काढ़ा दीन चली गए ब्याज बढ़ बाड़ा अब आनन व्यवहार हूं बोली तुरत देव मैं थेली खोली वह मानो हमारे ही सिर निकाल रहा था बहुत इंबीत गए इसलिए ब्याज भी बहुत बढ़ गया होगा अब किसी इस हिसाब क करने वालों को बुला लिजिए मैं तुरन थेली खोल कर दिल धूंगा अब सुनी कोटी वचन कुठार सुधारा हाय है सब सभा पुकारा भ्रिगबर परसु देखबह मोही विप्र विचारि पंचुन रिप दोगी मिले न कबहु सुबट न गाड़े द्विज्व देवता घर ही के बाढ़े अनुचित कही सब लोग पुकारे रगुपती सैनी लगनवने वारे उन्होंने कहा कि बहुत उनका इसलिए ब्याज बहुत बढ़ गया है अब किसी हिसाब करने वाले को बुला लिजे मैं तुरन थेली खोल कर दिलूगा लक्षमन के कटू वचन को सुनक परशुरा में कुठार समाल लिया सारी सभा हाय है कर पुकार उटी लक्षमन ने का हे ब्रिगु स्रेश्ट आप उजे फरसा दिखा रहा है परन्तु हे राजाओं के सत्र मैं ब्रामन समझकर आपको बचा रहा हूँ आपको कभी रंदीर बलवान और वीर नहीं मिले हे ब्र रखन उतर आउति सरिस भ्रिगु वरकोपु पुश्रा क्रिशानू बढ़त देख जलसम वचन बोले रगु क्रिल रगु कूल भानू यह सुनकर सब लोग अनुची तोगर करकर पुकार उठे अब तब रगुनात ने इसारे से लक्षमन को रोग दिया रगुनात का आप यह मतलब है श्री राम ने इसारे से लक्षमन को रोग दिया लक्षमन के आहुती के समान उतर से परशुराम के कुप के क्रोध रुपी अगनी को पढ़ते देखकर रगु कूल के सुरिश श्री राम रजल के समान सांध करने वाले वचन बोले लगे अब बच्चों यह जो बिश्वामित्र ने उनके बीच सुला करवाने की कोसिस की और लक्षमन लक्षमन को उन्होंने बहुत ही बचाने की कोसिस की इस प्रकार या इसे पाठ को पढ़ें और समझें और या पाठ बहुत ही कठीन है बच्चों इसलिए आप इसे ध्यान से पढ़ें और समझें झाल झाल